Hello everyone, welcome to Missile Classes. So dear student, आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं सेमेस्टर टू में किस प्रकार से आपसे AECC यानी EVS में क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। इससे रिलेटेड आज हम लोग पार्ट थ्री में डिस्कस करने वाले हैं पचास सीक्रेट क्वेश्चन। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन पार्ट टू को बहुत ही अच्छी तरह से देख चुके हैं। कोई भी स्टूडेंट अगर अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर सबसे पहले आप देखें, उसके बाद ही आप पार्ट थ्री को देखेंगे तो बेटर होंगे, क्योंकि सीरियल बाय सीरियल हम लोग देख रहे हैं। आज हम लोग देखेंगे पचास सीक्रेट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में पूछे जाने वाले हैं। सो डियर स्टूडेंट, इस प्लेटफॉर्म पर अगर कोई भी कैंडिडेट नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और साथ ही साथ उस कैंडिडेट तक इस वीडियो को शेयर करें जो सेमेस्टर टू से रिलेटेड है। इसी तरह से वीडियो पाने के लिए स्टूडेंट हमारे प्लेटफॉर्म पर जुड़े रहें। हमारे प्लेटफॉर्म में आपके कोई भी सेमेस्टर का पेपर बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर करवाए जाते हैं। तो अगर आप लोग चाह रहे हैं कि सर हम लोगों को ऑल सेमेस्टर के लिए इस प्लेटफॉर्म से जुड़े रहना है तो आप लोग चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए हम लोग बिना देर के क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। सो डियर स्टूडेंट, आपके पास क्वेश्चन नंबर है इक्यावन। इससे पहले हम लोगों ने मोस्ट इंपॉर्टेंट वन से लेकर एक सौ पचास तक हम लोग कर चुके हैं और आज हम लोग जो कर देखने वाले हैं इक्यावन से लेकर हंड्रेड क्वेश्चन तक। तो कोई कैंडिडेट, मैं बार बार कह रहा हूं कि अगर पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। सो डियर स्टूडेंट, पहला जो क्वेश्चन है आपके पास, जलमग्नता का समस्या संबंधित है, किससे संबंधित है? तो सभी कैंडिडेट को पता होना चाहिए ये मृदा से संबंधित हो। ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा डियर स्टूडेंट, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा, यानी मृदा से। देन अगला क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, भारत की औसत वर्षा वार्षिक वर्षा क्या है? एक सौ सत्तर, संतानवे, एक सौ सत्ताईस, एक सौ पचास। तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एक सौ सत्रह। याद रखिएगा एक सौ सत्रह ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। सो डियर स्टूडेंट, आपके पेपर में भी इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो इस पे क्वेश्चन को आप लोग थोड़ा सा भी स्किप ना करें, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखेंगे, क्योंकि मैं बीच बीच में आप लोगों को कुछ की पॉइंट नोट करवाता रहता हूँ। पहला अगला क्वेश्चन है कि टिहरी बांध परियोजना है कहाँ पे है, कौन सा राज्य में जो टिहरी बांध परियोजना है वो हो जाएगा आपका यूपी में। कहाँ हो जाएगा? यूपी आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा Uttar Pradesh, option number B आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है चौवन, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जल है? पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जल है? तो सभी कैंडिडेट को पता होना चाहिए इकहत्तर परसेंट पे क्या हो जाएगा, इकहत्तर आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पचपन। क्वेश्चन है स्टूडेंट कि जल का सर्वाधिक उपयोग होता है। ये क्वेश्चन आपसे पेपर में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। जो जल का जो सर्वाधिक उपयोग होता है वो कहाँ पे करते हैं हम लोग? तो याद रखिएगा सिंचाई में, सबसे ज़्यादा सिंचाई में हम लोग जल का उपयोग करते हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन में, भारत का वह कौन सा खनिज है जिसे भारत समृद्धि है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो भारत जो समृद्धि है इसके लिए इसका सही उत्तर हो जाएगा टाइटेनियम। क्या हो जाएगा? टाइटेनियम, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। सो डियर स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, क्वेश्चन है आपके पास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अधात्विक खनिज का उदाहरण है। जो अधात्विक खनिज है उसका उदाहरण है तो क्या हो जाएगा? सॉफ्ट फास्फेट। याद रखिएगा soft phosphate, option number C इसका राइट आंसर होगा। सो डियर स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर आते हैं 58, विश्व की कोयले की सबसे मोटी परत कहाँ पे है? तो याद रखिएगा ये सबसे मोटी जो परत है वह मध्य प्रदेश में। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश आपका राइट आंसर होगा। सो डियर स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर है 59, खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है। जो खनिज ईंधन है उसका उदाहरण नहीं है, तो याद रखिएगा प्लेटिनियम इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 60 आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारत का वह खनिज जिसमें भारत स्मृत नहीं है। भारत में कौन से ऐसा खनिज है जिससे भारत चर्चित पे नहीं है? तो याद रखिएगा मेलेडी बर्न। क्या हो जाएगा? मोली डी बर्न, ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा डी। देन अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर 61 की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 है कि शीत मरुस्थल का उदाहरण है। जो शीत मरुस्थल का जो उदाहरण है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो शीत मरुस्थल का उदाहरण हो जाएगा आपके बिल्कुल ऑप्शन नंबर याद रखिएगा डी इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भूस्खलन में सर्वाधिक प्रभावित राज्य है। भूस्खलन में सबसे अधिक प्रभावित राज्य कौन सा है? तो याद रखिएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड का राजधानी भी पूछा जा सकता है आपसे, तो उत्तराखंड का राजधानी हो जाएगा देहरादून, बिहार का राजधानी हो जाएगा पटना, पश्चिम बंगाल का हो जाएगा कोलकाता और उत्तर प्रदेश का हो जाएगा आपका लखनऊ। याद रखिएगा ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आते हैं नेक्स्ट 63 है, विश्व में कितने प्रतिशत भाग पर उसने मरुस्थल का विस्तार किया है? जो विश्व का कितना प्रतिशत भाग है जिसमें मरुस्थल का विस्तार किए गए हैं, तो याद रखिएगा 20%, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चंबल के बिहार किस रूप के भू क्षरण को प्रसिद्ध करते हैं? तो किस क्षरण को प्रसिद्ध करते हैं? तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अवनालिका। क्या हो जाएगा? अवनालिका, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। आते हैं 65 क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 65 पे आते हैं, मरुस्थलीकरण की प्रतिक्रिया में सम्मिलित है। मरुस्थलीकरण की प्रतिक्रिया में सम्मिलित है पशुचारण, जल अभाव, बालू का फैलाव, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। देन अगला क्वेश्चन आते हैं डियर स्टूडेंट, इसी तरह से हम लोगों ने अभी पार्ट ऑफ थ्री को देख रहे हैं। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन पार्ट टू को बहुत ही अच्छी तरह से देख चुके हैं। कोई भी कैंडिडेट अगर नहीं देखे अभी तक, डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप अच्छे से सबसे पहले पार्ट वन पार्ट टू को देखिए, फिर पार्ट थ्री को देखेंगे तो आपको बेटर से समझ में आने वाले हैं। सो डियर स्टूडेंट, हम लोग एग्जाम से पहले पहले एक लाइव क्लासेस में टेस्ट होंगे, जितना भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ उन सब क्वेश्चन को हम लोग टेस्ट सीरीज में भी देखने वाले हैं। अगर आप लोग चाह रहे हैं कि सर एग्जाम से पहले एक टेस्ट सीरीज होना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन है छियासठ कि रियो डी जेनेरियो सम्मेलन किस वर्ष हुए थे? ये क्वेश्चन हम हमेशा पूछा जाता है, याद रखिएगा EVS का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रियो डी जेनेरियो जो है वो उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ बिरानवे, ऑप्शन नंबर ए। देन अगला क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67 कि खाद्य श्रृंखला की सबसे कमजोर कड़ी है। खाद्य श्रृंखला जो है उसका सबसे कमजोर कड़ी क्या होगा? तो याद रखिएगा सर्वोच्च उपभोक्ता। क्या हो जाएगा? सर्वोच्च उपभोक्ता, ऑप्शन नंबर डी।
आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, खाद्य श्रृंखला के शीर्ष पर है। खाद्य श्रृंखला के शीर्ष पर क्या है? तो खाद्य श्रृंखला के शीर्ष पर होते हैं परभक्षी। क्या हो जाएगा? परभक्षी, ऑप्शन नंबर याद रखिएगा परभक्षी, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पलवन क्या है? जो पलवन है वह क्या है? पलवन एक सूक्ष्मदर्शी जीव है। पलवन जो है वह एक सूक्ष्मदर्शी जीव है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। सो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है साल, सागौन, बांस आदि वृक्ष वन परिस्थितिकी तंत्र के कौन से घटक पे आते हैं? तो वह कौन से घटक है ये भी आपको प्राथमिकता उत्पादक याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा प्राथमिक उत्पादक, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवेंटी वन, स्वच्छ जल परिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। स्वच्छ जल परिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है तो याद रखिएगा ये बिल्कुल सही उत्तर होगा तालाब। क्या हो जाएगा? तालाब, ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा डी। देन अगला क्वेश्चन आते हैं, मध्य प्रदेश में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? जो मध्य प्रदेश है इसमें कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट, तो याद रखिएगा नाइन। कितना हो जाएगा? नाइन, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास सेवेंटी थ्री, विश्व के मुख्य जैव भौगोलिक प्रदेश से कितने हैं? तो जैव विश्व में जो जैव भौगोलिक प्रदेश है वो हो जाएगा आपका राइट आंसर होगा छः। कितना होगा? छः, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। आते हैं सेवेंटी फोर, भारत की किस प्राणी भौगोलिक प्रदेश में है? जो भारत है वह किस प्रकार के प्राणी प्राणी भौगोलिक प्रदेश में स्थित है? तो याद रखिएगा ओरिएंटल, ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही होता है ऑप्शन नंबर ए ओरिएंटल, याद रखिएगा ओरिएंटल, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पर क्वेश्चन नंबर, भारत में कितने जैव भौगोलिक प्रदेश में वर्गीकृत किए गए हैं? तो कितने भौगोलिक प्रदेश में वर्गीकृत किए गए हैं? तो सात, याद रखिएगा सेवन इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देन अगला क्वेश्चन पे आते हैं, पेट्रोल वाहनों में डीजल की तुलना में अधिक प्रदूषण होता है। कौन सा ऐसा प्रदूषण है जो सबसे अधिक जो प्रदूषण फैलाते हैं? तो कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता पर, याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता पर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन जो देख रहे हैं पेट्रोल वाहनों पर, इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त वाक्य सही है। क्या हो जाएगा? उपयुक्त वाक्य सही है, ऑप्शन नंबर ए। देन अगला क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, सर्वाधिक 91% प्रदूषण होता है। सबसे ज़्यादा जो प्रदूषण है डियर स्टूडेंट, सबसे ज़्यादा प्रदूषण जो होते हैं वो परिवहनों से होता है। कहाँ से होता है? सभी कैंडिडेट को पता है, परिवहनों से। देन अगला क्वेश्चन चलते हैं, नासा रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस प्रांतों में सर्वाधिक प्रदूषण होता है? तो नासा रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा प्रदूषण जो होते हैं वो है बिहार, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। सो डियर स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर पे आते हैं सेवेंटी नाइन, भारत का वह कौन सा प्रांत है जिसमें तुलनात्मक कारखानों कम किंतु प्रदूषण अधिक होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रदूषण सबसे अधिक होता है पर जो फैक्ट्री की संख्या है वो सबसे कम है, तो वह कौन सा प्रांत है इसमें आपको बताना है। तो वह प्रांत हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? Madhya Pradesh, option number B.
आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गिलपीर विद्वान ने जल प्रदूषण की परिभाषा में हानिकारक प्रभाव को सम्मिलित किया है। तो या ये स्टेटमेंट जो है वो राइट है या रॉन्ग, ये भी आपसे पूछे गए हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, क्या है, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसी तरह से भी क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछे जा सकते हैं। सो स्टूडेंट, जितना भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ आप लोग क्वेश्चन को अच्छी तरह ढंग से पढ़ें। अब बहुत सारे क्वेश्चन का, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये डाउट होगी ये कि सर हम लोगों का तो पेपर अब ऑब्जेक्टिव नहीं सब्जेक्टिव होने वाले हैं। सो स्टूडेंट, इस तरह दुविधाओं पर आप लोग पड़े ना रहें, क्योंकि मैं बताऊँ अभी जस्ट आपका VBU का एग्जाम हुआ है, उसमें 40 क्वेश्चन जो है वो आपके ऑब्जेक्टिव पूछे गए हैं। अगर आप लोग चाह रहे हैं कि सर 2022 में किस तरह से सेमेस्टर 2 में VBU यूनिवर्सिटी हजारीबाग में क्वेश्चन पेपर पूछे गए EVS से रिलेटेड, अगर आप लोग चाह रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। मैं उन सब क्वेश्चनों को आप लोगों को दिखाने की भी कोशिश करूंगा ताकि आप लोगों को इस दुविधाओं से आप लोगों को दूर हो जाएंगे। क्योंकि बहुत सारे टीचर जो है कोचिंग जो चलाते हैं वो सभी स्टूडेंट को यही बताते हैं कि इस बार जो पेपर है वो आपके ऑब्जेक्टिव नहीं बल्कि सब्जेक्टिव आने वाले हैं। सो डियर स्टूडेंट, इस तरह यूनिवर्सिटी से कोई भी एप्लीकेशन जारी नहीं किया गया है, कोई भी नोटिस अभी तक नहीं आया है। अगर नोटिस आएंगे तो ज़रूर आप लोगों को मैं इन्फॉर्म करूंगा। सो डियर स्टूडेंट, अभी तक अगर नॉर्मलाइज में जिस तरह से हम लोग अभी तैयारी कर रहे हैं इसी तरह से आपको पढ़ना है। हो सके डियर स्टूडेंट कि अगर आपका एग्जाम सब्जेक्टिव हो तो आपको ऑब्जेक्टिव कंफर्म है, आपको 20 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव पूछे ही जाएंगे। ऐसा नहीं है कि सब्जेक्टिव पूछे जाएंगे तो ऑब्जेक्टिव नहीं पूछेंगे। Objective question हर हाल में आपसे पूछे जाएंगे, चाहे वो सब्जेक्टिव पूछे या ना पूछे। इसीलिए सभी क्वेश्चन को आप लोग अच्छी तरह से पढ़ते रहेंगे। क्वेश्चन है कि जल के भौतिक प्रदूषण में कौन सा तत्व नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो लिखा हुआ है क्या जल के भौतिक प्रदूषण में कौन सा तत्व नहीं है। तो याद रखिएगा पीएच मान, क्या हो जाएगा पीएच मान, ऑप्शन नंबर डी। Then अगला क्वेश्चन आते हैं, वाहित मल जल से होता है, जो वाहित मल से जो जल होता है वो क्या होते हैं। तो वाहित मल जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाहित मल से जल होता है क्या होता है, याद रखिएगा संदूषित, क्या हो जाएगा संदूषित, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। सो स्टूडेंट आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 83। सर स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है कि जल के फ्लोराइड की अधिकता से कौन सा रोग नहीं होगा, कौन सा रोग जो है नहीं होता है। तो याद रखिएगा इसका राइट, राइट आंसर होगा शोषण रोग, क्या हो जाएगा शोषण रोग, ऑप्शन नंबर डी। Then अगला क्वेश्चन चलते हैं, मृदा की उर्वरता बढ़ाने वाले सूक्ष्म जीव किससे नष्ट हो जाते हैं। तो जो नष्ट होते हैं वह जीवनाशी दवाओं से, यानी जो हमारे घर में यूरिया डालते हैं इसी कारण से जो है वो नष्ट हो जाते हैं सूक्ष्म जीव। Then अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर आपके पास नाइन एटी फाइव क्वेश्चन है, निरंतर एक जैसी फसलों के उत्पादन से दुष्परिणाम होता है। तो इसका दुष्परिणाम क्या होता है, मृदा अपरदन, क्या हो जाएगा मृदा अपरदन, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन की ओर चाहते हैं, क्वेश्चन है कि 86 निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया जो क्रिया है से भूमि संसाधन का अवनमन होता है। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर सी खनन से, क्या हो जाएगा सी खनन से, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर है आपका 87, अत्यधिक सिंचाई से मृदा की कौन सी समस्या जन्म ले सकती है? अत्यधिक सिंचाई से जो है जलगमनता हो जाएगी, याद रखिएगा चिपचिपा टाइप का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। सो नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, समुद्रों में प्रदूषण का प्रमुख कारण है। समुद्र में प्रदूषण का प्रमुख कारण क्या है? परमाणु परीक्षण। क्या हो जाएगा? परमाणु परीक्षण। ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा डी। अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे सस्ता परिवहन क्या है? तो सबसे सस्ता परिवहन है जल परिवहन। क्या हो जाएगा? जल परिवहन सबसे सस्ता परिवहन है, ऑप्शन नंबर सी। देन अगला क्वेश्चन आते हैं, भारत में सर्वाधिक प्रदूषित खड़ी है। जो सबसे सर्वाधिक पशु भारत में सर्वाधिक प्रदूषित खाड़ी जो है वह है आपका महिम की खाड़ी। क्या हो जाएगा? महिम की खाड़ी, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। सो स्टूडेंट, आपको पेपर में भी इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो क्वेश्चन को बिल्कुल स्किप ना करें। समुद्री प्रदूषण सबसे घातक है। कौन सा समुद्री प्रदूषण जो है सबसे पहले घातक है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है रेडियोधर्मी प्रदूषण। ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा ए। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि ध्वनि प्रदूषण को मापने का पैमाना है। जो ध्वनि प्रदूषण है उसको हम लोग किसमें मापते हैं? तो याद रखिएगा डेसिबल में। क्या हो जाएगा? डेसिबल इसका राइट आंसर होगा, जिसे हम लोग शॉर्टकट में जानते हैं डीबी। याद रखिएगा ये भी पूछे जा सकते हैं डीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, उन्नीस सौ अंठानवे के पोखरण परमाणु परीक्षण में कौन सा गुण था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, तो इसका प्रमुख गुण था परमाणु बम। याद रखिएगा परमाणु बम इसका राइट आंसर होगा option number C. Next question आते हैं क्वेश्चन है 94, महानगरों का तापमान अपने निकटतम से नियंत्रण रहता है, उच्च रहता है, बराबर रहता है या उपयुक्त कथन गलत है? तो याद रखिएगा उच्च रहता है। सभी को पता है कि जहाँ पे फैक्ट्री की संख्या ज़्यादा होती है वो हमारे वातावरण को काफ़ी ज़्यादा हानिकारक पहुँचाते हैं, तो वहाँ के वातावरण हमेशा उच्च ही रहेंगे। अगला क्वेश्चन आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, न्यूनन सक्रियता अपने आने वाले जो अवशिष्ट कौन कौन से है? तो इसका जो बिल्कुल सही होता है न्यून सक्रियता वाला आने वाले जो अवशिष्ट पदार्थ है वो हो जाएगा प्लास्टिक। क्या हो जाएगा? प्लास्टिक, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। आते हैं 96 की ओर, विद्युत ताप गृहों के निकट प्रमुख पर्यावरणीय समस्या है। तो इसका जो प्रमुख पर्यावरणीय समस्या है विद्युत की अधिकता की। याद रखिएगा विद्युत की अधिकता की, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, एक पाउडर यूरेनियम दहन से कितनी इतनी शक्ति मिलती है जितना कि कोयला के दहन से होती है? तो कितने कोयले के दहन से एक पाउंड यूरेनियम की दहन से अधिक होती है? तो याद रखिएगा 25 लाख टन। मोस्ट इंपॉर्टेंट है सिस्टम 25 लाख टन, ऑप्शन नंबर ए। आते क्वेश्चन 98, सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ तिरानवे में नेवेली ताप विद्युत गृह किस प्रांत में स्थापित किया गया था? तो कौन से राज्य में स्थापित किए गए थे? तो तमिलनाडु। याद रखिएगा तमिलनाडु इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। स्टूडेंट क्वेश्चन है 99, घरेलू अवशिष्ट का कितना प्रतिशत पुनः उपयोग किया जा सकता है? तो कितना प्रतिशत पुनः उपयोग किए जा सकते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 25%। क्या हो जाएगा? 25%, ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर होगा। आते हैं आज का लास्ट प्रश्न है। इसी तरह से हम लोग पार्ट फोर में भी इसी तरह से मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को लेकर आएंगे, जिसमें आपके पेपर में डायरेक्टली जो पूछे जाने वाले हैं वही क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। सो स्टूडेंट, अगर आप लोग चाह रहे हैं कि सर इसी तरह से हम लोग एग्जाम से पहले पहले सभी क्वेश्चन का EVS में जितना भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं संभावित प्रश्नों को करवा दें, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है स्टूडेंट तो वीडियो को शेयर करें और लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। क्वेश्चन के विश्व की कितने प्रतिशत भूभाग भारत के पास है? तो जो भारत के पास है वो 2.4 है, याद रखिएगा 2.4 जो है पूरे पृथ्वी के। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। सो स्टूडेंट, इसी तरह से हम लोग मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।